बहुत ही आसान सी और सिंपल सी रेसिपी है। हर घर में ब्रेकफास्ट में ये batata poha बनता है। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ सभी के फेवरेट batata poha. एकदम खिले खिले batata poha कैसे बनते हैं वो देख लेते हैं। नई रेसिपी सीखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर से दबाएं ताकि नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। सबसे पहले मैंने यहाँ तीन कप पोहे लिए हैं। इस नाप से आप चार लोगों के लिए पोहे बना सकते हो। आपको पोहे थिक यानी कि जाड़ा वाला पोहा यूज़ करना है। इससे क्या होता है, आपके पोहे खिले खिले और खाने में बहुत ही मज़ा आएगा। हमें नायलॉन पोहे यानी कि जो चिवड़े में यूज़ होते हैं ना, वो पोहे यूज़ नहीं करना है। वो पोहे एकदम सोगी हो जाएंगे और खाने में मज़ा भी नहीं आएगा। अब पोहे को हम वॉश कर लेते हैं। बाउल पर एक हम छन्नी रखेंगे और उसमें पोहे को हम ऐड कर देंगे और पोहे पर हम पानी डालेंगे और एकदम आराम आराम से हम वॉश कर लेंगे ताकि पोहे टूटे नहीं, पोहे अच्छे से वॉश हो जाए। तब हम छन्नी को एक दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे ताकि जो पोहे में एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए और जो भी थोड़ा सा पानी रहेगा उसमें पोहे अच्छे से सोख हो जाएंगे। पोहे को हम 10 मिनट तक ऐसे ही छन्नी में छोड़ देते हैं और आलू का मसाला तैयार कर लेते हैं। गैस पर हम ऐसा खुला ही बर्तन यानी कि कढ़ाई रखेंगे और गैस की फ्लेम को हम मीडियम पर रखेंगे। अब कढ़ाई में हम तीन टेबलस्पून जितना तेल डालेंगे। तेल गरम होते ही उसमें एक टीस्पून जितनी राई डालेंगे। राई चटकते ही उसमें एक टीस्पून जितना जीरा ऐड करेंगे और एक चुटकी हींग और साथ ही में हम दो टेबलस्पून जितनी मूंगफली डालेंगे और मूंगफली को अच्छे से तेल में फ्राई कर लेते हैं। मूंगफली यहाँ पे मैंने कच्ची ली है। हल्की सी मूंगफली भुन जाए तब उसमें हम सात से आठ करी पत्ते, तीन बारीक चॉप की हुई हरी मिर्च डालेंगे और अच्छे से मिला ले। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। कुछ सेकंड तक ही हमें मिर्ची को सौते कर लेना है। अब उसमें हम दो मीडियम साइज़ के चॉप किए हुए आलू डालेंगे और मिक्स कर लेते हैं। आलू को मैंने इस तरह से मीडियम पीस में कट किए हैं। आप अपने हिसाब से इससे भी छोटे पीस भी कट कर सकते हो। आप चाहो तो बॉईल किए हुए आलू भी यूज़ कर सकते हो। अब स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो कि आलू के साथ साथ मूंगफली भी अच्छे से भुन रही है और साथ ही में हम एक टीस्पून जितनी शुगर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। शुगर टोटली ऑप्शनल है, मगर इससे पोहे का खट्टा मीठा टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। गैस की फ्लेम को हम मीडियम पर रखेंगे। अब साथ ही में हम चॉप की हुई दो मीडियम साइज़ की प्याज ऐड करेंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते हो तो इसे आप स्किप भी कर सकते हो। जब प्याज अच्छे से मिक्स हो जाए तब हम कवर करके दो से तीन मिनट तक प्याज को हम पकने देते हैं। तब तक हम पोहे देख लेते हैं कि पोहे अच्छे से सोख हुए हैं कि नहीं।
तो आप देख सकते हो कि पोहे एकदम परफेक्ट सोख हुए हैं। हल्के हाथों से चम्मच की मदद से इस तरह से हम पोहे को अलग कर लेते हैं ताकि एक एक दाना खिला खिला रहे। तो तीन मिनट हो चुकी हैं और आलू और प्याज अच्छे से पक चुके हैं। अब उसमें हम एक टीस्पून जितनी हल्दी पाउडर डालेंगे और मीडियम गैस की फ्लेम पर दो मिनट तक हम आलू और प्याज को पका लेते हैं। फाइनली हम आलू को चेक कर लेते हैं कि वो पके हैं कि नहीं। तो आप देख सकते हो कि आलू एकदम परफेक्ट और अच्छे से पके हैं। फिर से हम एक बार आलू को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इस स्टेज पर हमने जो पोहे सोक करके रखे थे वो ऐड करेंगे। उस पर हम ढेर सारा <laughs> यानी कि जो पसंद है आपको उतना धनिया ऐड करना और ऊपर से हम आधा नींबू का रस ऐड करेंगे। खट्टा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो बस अब हम पोहे को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। जब तक सारे पोहे का कलर येलो ना हो जाए तब तक हमें पोहे को मिक्स कर लेना है। तो आप देख सकते हो कि पोहे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। इसे हम टेस्ट कर लेते हैं। तो मैंने टेस्ट किया तो उसमें थोड़ा सा नमक मुझे कम लगा, तो मैंने थोड़ा सा नमक और ऐड किया है और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब लास्ट में मैं आपको एक टिप्स बताती हूँ कि पोहा जब हमारा कंप्लीट हो जाए तो उस पर हम थोड़ा सा पानी इस तरह से छिड़क देंगे, यानी कि स्प्रिंकल कर देंगे और तुरंत हम उसे ढक देंगे और गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और दो से तीन मिनट तक हम इसे ऐसे ही रखेंगे। तो लीजिए हमारे गर्मा गर्म पोहे रेडी है। तो चलिए अब हम पोहे को सर्व कर लेते हैं। है ना एकदम आसान सी रेसिपी, चाय के साथ गर्मा गर्म पोहे बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अब Garnishing के लिए उस पर थोड़ा सा धनिया पत्ता, थोड़ी सी नायलॉन सेव और थोड़े से अनारदाने डालेंगे। तो आप ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई करना। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी हो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना और साथ ही में मेरे वीडियो को लाइक और फ्रेंड सर्कल में ज़रूर से शेयर करना और मेरी चैनल को ज़रूर से भूले बिना सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।